Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं एकदम आपको गज़ब का ट्रिक बताऊंगी इस तरह के बोट नेक वाले नेक को बनाने के लिए। तो चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने डीप कट का जो है नेक इसको कट किया है। इस नेक को कटिंग करने की बहुत सारी वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। आज मैं बस आपको इसको स्टिचिंग करने का इजी तरीका बताऊंगी। तो मेन फैब्रिक को मैंने नेक को कट नहीं किया है, इसके ऊपर बस अस्तर को रखा है और जैसे हमारा नेक का शेप है सेम वैसे ही इसको स्टिच करते जाना है। देखिए मैं यहाँ से एकदम बैक चली जाऊंगी और पूरे जो हमारा दीप वाला जो डिज़ाइन है उसमें पूरी तरह से स्टिच लगा लूँगी। अगर आप इस तरह से नेक को बनाएंगे तो आपको किसी भी तरह की पट्टी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिनिशिंग भी बहुत अच्छी होगी और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि ये बहुत जल्दी भी बन के रेडी हो जाएगा। तो देखिए मैंने आधा आधा करके दोनों तरफ में स्टिच कर लिया है इसको। अब जो है फ्रेंड्स इसमें जो हमारा मेन फैब्रिक का जो पार्ट है उसको हम लोग कट करके निकाल लेंगे। देखिए मैंने सेंटर में इसको कट लगा लिया है क्योंकि हम लोग यहाँ पर कुछ और ऐड करेंगे जो कि आपको वीडियो में आगे पता चलेगा। एक्स्ट्रा पार्ट को जैसे ही हम लोग कट कर लेंगे तो देखिए हमारा नेक अब पूरी तरह से जो है विजिबल हो रहा है कि हमारा नेक कैसा बनने वाला है। अब इसमें छोटी-छोटी हम लोग कट लगा लेंगे। बस ध्यान ये रखना है कि हमारा सिलाई बिल्कुल कट ना हो। जहाँ तक हम लोगों ने सिलाई लगाई है वहीं किनारे किनारे में कट लगाते जाएंगे। अब इस पूरे कपड़े को हमें पलट लेना है। तो पलटते समय हमें ध्यान रखना है कि जो किनारे हैं उसे हमें अच्छी तरह से निकालना है। तो इसके लिए आप किसी भी जो है स्क्रू ड्राइवर या किसी पिन की हेल्प ले सकते हैं। मैं यहाँ पर नॉर्मल सा क्लिप यूज़ कर रही हूँ। देखिए और इस तरह से किनारे को एकदम अच्छी तरह से निकाल लेना है। ये देखिए बिल्कुल नुकीला किनारा हमारा निकल चुका है। अगर किनारे अच्छे से नहीं आएंगे तो फिनिशिंग बिल्कुल नहीं आएगी। अब पूरे कपड़े को अच्छी तरह से सेट कर लीजिए और अब देखिए इसके किनारे किनारे में हमें सिलाई लगाते जानी है ताकि नेक पूरी तरह से सेट हो जाए। ये डिज़ाइन फ्रेंड्स बहुत लोगों को पसंद आती है। मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसा वाला डिज़ाइन बना के दिया है। अगर आपके पास इस डिज़ाइन की कोई ब्लाउज़ नहीं है तो आज ही इस डिज़ाइन को बना लीजिए। और कटिंग की वीडियो सीखनी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि मेरे पिछले वीडियोस में इसकी कटिंग और स्टिचिंग सब आपको डिटेल में मिल जाएगी।
तो देखिए मैं एकदम किनारे किनारे में इसको स्टिच लगा रही हूँ। और फ्रेंड्स, आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग में से किन के किन के पास इस डिज़ाइन की ब्लाउजेज़ हैं और नहीं है तो जल्दी से बना लीजिए। अब देखिए इसके किनारे किनारे में हम लोग सिलाई लगा के पूरे कपड़े को अच्छी तरह से सेट कर देंगे। देखिए मैंने दोनों तरफ से अच्छी तरह से इस कपड़े को हमारे अस्तर के साथ सेट कर लिया है। नेक जो है ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट है, लेकिन इसको और ज़्यादा सुंदर बनाने के लिए मैं इस लेस का यूज़ करूँगी। आप भी चाहे तो इसमें लेस लगा सकते हैं या फिर नॉर्मल इस तरह से भी इसको बना सकते हैं। तो इस लेस को पूरे किनारे किनारे में हम पूरे नेक पे इसको अटैच करते जाएंगे। लेस से जो है ये और ज़्यादा सुंदर लगेगा और ज़्यादा पार्टी वेयर ब्लाउज़ अगर आपको चाहिए तो आप इस तरह से सिंपल से ब्लाउज़ को डिज़ाइनर और पार्टी वेयर लुक दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने पूरे लेस को अटैच कर लिया है नेक पे। और अब इसके सेंटर में आप देख सकते हैं ये गैप है, आप चाहे तो यहाँ डोरी लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इस बटन को ऐड करूँगी। तो ये देखिए हमारा शो बटन है। यहाँ आप बड़े साइज़ का भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ का लगा रही हूँ। और इसको हमें सुई धागे से मिडिल में इसको अच्छी तरह से स्टिच कर लेना है। अब फ्रेंड्स जो ब्लाउज़ के निचले हिस्सा है वहाँ पर हम पट्टी ऐड करेंगे। आप चाहे तो नीचे की तरफ भी एक लेस ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं बस नीचे किनारे को जो है नॉर्मल ही स्टिच करूँगी। अब हमें इसके बैक में दो प्लीट्स बनानी है, तो मैं पॉइंट कर लूँगी इसको फोल्ड करके, और जहाँ पर हम लोगों ने पॉइंट किया है वहीं पर मैं प्लीट्स बना लूँगी। तो फ्रेंड्स मैं हर रोज़ आप सबके लिए कुछ नया लेके आती हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको किसी भी तरह की वीडियोस देखनी हो या कुछ भी हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग के लिए वो वीडियो लेके आऊँगी। सेम उसी तरह का प्लेट हम इधर भी बना लेंगे।
अब किनारे किनारे में पट्टी के हम एक चाप सिलाई लगा लेंगे और बाद में इस पट्टी को अंदर की तरफ हम फोल्ड करके तुरपाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारे ब्लाउज़ का बैक पार्ट जो है कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। इसमें मैं जो है हमारा जो है वो सो बटन मैं ऐड कर दूंगी। और अब आप इसका लुक देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर लग रहा है। एक सिंपल से ब्लाउज़ को हम लोगों ने डिज़ाइनर लुक दे दिया है, बस एक लेस और एक बटन की हेल्प से। तो इसका फुल लुक देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बटन को ऐड करने के बाद जो है इसका पूरा लुक कंप्लीट होता है और इसका फुल लुक देखिए फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसी तरह के सुंदर सुंदर डिज़ाइनर ब्लाउज़ कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह के नए नए यूनिक यूनिक डिज़ाइंस और कटिंग्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।